हेलो दोस्तों, नमस्कार। इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है korba visakhapatnam express के बारे में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को एंड तक देखें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंचती रहे। दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है korba visakhapatnam express. ये जो ट्रेन है कोरबा छत्तीसगढ़ से विशाखापट्टनम के बीच में चलती है। इस ट्रेन का नंबर है अठारह पाँच सौ सत्रह। ये डेली ट्रेन है, हफ्ते के सातों दिन चलती है कोरबा से विशाखापट्टनम के बीच में और ये पंद्रह घंटे में अपनी जर्नी जो है कंप्लीट करती है। और कोरबा से विशाखापट्टनम तक इसके तकरीबन इकतीस स्टेशन हैं और सात सौ तीस किलोमीटर की दूरी जो है कवर करती है। ये मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। इसे ईस्ट कोस्ट रेलवे जोन जो है ऑपरेट करता है और इसकी एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे वो है तकरीबन पचास किलोमीटर पर आवर। अगर हम बात करें korba visakhapatnam express के टिकट किराए के बारे में तो वैसे इसमें second A C, third A C, sleeper class और जनरल क्लास के डिब्बे हैं। मैं जो अभी korba visakhapatnam का एक्सप्रेस का किराया बताऊंगा वो कोरबा स्टेशन से विशाखापट्टनम जंक्शन तक का बताऊंगा। बाकी आप अपडेटेड किराया जो है रेलवे की वेबसाइट पे जाके जरूर चेक कर लें। दोस्तों इसमें सेकंड एसी का जो किराया है वो है चौदह सौ पचासी रुपये, थर्ड एसी का जो किराया है वो है एक हज़ार तीस रुपये और स्लीपर क्लास का जो किराया है वो है लगभग तीन सौ अस्सी रुपये के करीब। इसके अलावा इसमें जनरल अनरिजर्व डिब्बे भी हैं जिसका किराया जो है दो सौ एक रुपये के करीब है। ये किराया आप किसी भी रेलवे टिकट काउंटर या वेबसाइट पे जाके कंफर्म कर सकते हैं। दोस्तों ये तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं korba visakhapatnam express के टाइम के बारे में और जान लेते हैं कोरबा से विशाखापट्टनम तक इसके कौन कौन से स्टेशन आते हैं। दोस्तों korba visakhapatnam express जो है वो डेली ट्रेन है, हफ्ते के सातों दिन चलती है। ये कोरबा छत्तीसगढ़ से शाम के चार बजे एक नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है और इसके तकरीबन इकतीस स्टेशन है विशाखापट्टनम तक। दूसरा जो स्टेशन आता है वो है Champa जंक्शन। Champa जंक्शन में ये ट्रेन जो है शाम के चार बज के पैंतीस मिनट पे पहुंचती है और चार बज के चालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर पांच मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है जंजगीर Naila स्टेशन में पहुंचती है। जंजगीर Naila स्टेशन में ये ट्रेन जो है शाम के चार बज के पचास मिनट के करीब पहुंचती है और चार बज के इक्यावन मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है Akaltara स्टेशन में पहुंचती है। Akaltara स्टेशन में ये शाम के पांच बज के तीन मिनट पे पहुंचती है और पांच बज के पांच मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है Bilaspur Jn में पहुंचती है शाम के पांच बज के पचास मिनट पे और पांच और छह बजे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दस मिनट का स्टॉप है और ये यहाँ पर चार नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है। उसके बाद ये Belha स्टेशन में पहुंचती है शाम के छह बज के उन्नीस मिनट पे और छह बज के इक्कीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद korba visakhapatnam express जो है वो Bhatapara स्टेशन में पहुंचती है शाम के छह बज के इकतालीस मिनट पे और छह बज के तैंतालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है Tilda न्योरा स्टेशन में पहुंचती है शाम के सात बजे एक मिनट के करीब और सात बज के तीन मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है रायपुर जंक्शन में पहुंचती है रात के नौ बज के पचास मिनट पे और आठ बज के सॉरी सात बज के पचास मिनट पे पहुंचती है और आठ बज के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर इंजन भी चेंज होता है। उसके बाद ये ट्रेन जो है महासमुंद स्टेशन में पहुंचती है। महासमुंद स्टेशन में ये ट्रेन जो है रात के नौ बज के आठ मिनट पे पहुंचती है, नौ बज के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने अगले स्टेशन बागबाहरा स्टेशन में पहुंचती है रात के नौ बज के अठतीस मिनट पे और नौ बज के चालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है खारीर रोड में पहुंचती है रात के दस बजे करीब और दस बज के दो मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है नवापारा रोड स्टेशन में पहुंचती है रात के दस बज के तेरह मिनट पे और दस बज के पंद्रह मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद korba visakhapatnam express जो है वो हरिशंकर रोड में पहुंचती है रात के दस बज के तैंतालीस मिनट पे और दस बज के पैंतालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है कांताबांजी स्टेशन में पहुंचती है, जो कि उड़ीसा का एक स्टेशन है। यहाँ पर ये ट्रेन जो है रात के ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पे पहुंचती है और ग्यारह बज के पच्चीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दस मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है मुरिबहाल स्टेशन में पहुंचती है रात के ग्यारह बज के अठतीस मिनट पर और ग्यारह बज के चालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है टिटलागढ़ जंक्शन में पहुंचती है रात के बारह बज के पांच मिनट पे और बारह बज के पंद्रह मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दस मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है केसिंगा स्टेशन में पहुंचती है रात के बारह बज के अट्ठाईस मिनट पे और बारह बज के तीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है रूपरा रोड में पहुंचती है रात के बारह बज के पैंतालीस मिनट पे और बारह बज के सैंतीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है और दो चार सौ तैंतीस किलोमीटर की यात्रा जो है ये कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये नोरला रोड में पहुंचती है रात के बारह बज के पचपन मिनट पे और बारह बज के सत्तावन मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अंबोडला स्टेशन में पहुंचती है रात के एक बज के तेईस मिनट पे और एक बज के पच्चीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद korba visakhapatnam express जो है वो मुनीगुडा स्टेशन में पहुंचती है। मुनीगुडा स्टेशन में ये एक बज के अड़तालीस मिनट पे रात को पहुंचती है और एक बज के पचास मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है थेरुबली में पहुंचती है। थेरुबली में दो बज के तेईस मिनट पे पहुंचती है, दो बज के पच्चीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। उसके बाद सिंगापुर रोड में ये दो बज के चालीस मिनट पे पहुंचती है और दो बज के बयालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। उसके बाद ये ओडिशा के आखिरी स्टेशन पे रायगडा में पहुंचती है रात के तीन बजे और तीन बज के पांच मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर पांच मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है आंध्र प्रदेश के Parvathipuram टाउन में पहुंचती है रात के तीन बज के पैंतालीस मिनट पे और तीन बज के सैंतालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है Parvathipuram स्टेशन में पहुंचती है सुबह तीन बज के पचपन मिनट पे और तीन बज के सत्तावन मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है Bobbili जंक्शन में पहुंचती है। Bobbili जंक्शन में ये सुबह चार बज के तेईस मिनट पे पहुंचती है और चार बज के पच्चीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है।
उसके बाद korba visakhapatnam express जो है वो Vizianagram जंक्शन में पहुंचती है सुबह पाँच बज के पंद्रह मिनट पे और पाँच बज के बीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर पाँच मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है Simhachalam स्टेशन में पहुंचती है, जो कि इस ट्रेन का सेकंड लास्ट स्टेशन है। यहाँ पर ये सुबह छह बज के आठ मिनट पे पहुंचती है और छह बज के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। उसके बाद korba visakhapatnam express जो है वो विशाखापट्टनम जंक्शन में पहुंचती है, जो कि इसका आखिरी स्टेशन है। यहाँ पर ये ट्रेन जो है सुबह सात बजे पहुंचती है और तीन नंबर प्लेटफॉर्म पर जाकर अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है। यहाँ तक की जो टोटल जर्नी है ये सात सौ तीस किलोमीटर की कवर कर चुकी होती है। दोस्तों इसी के साथ ये ट्रेन की वीडियो जो है समाप्त होती है। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ताकि ये इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंचती रहे। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।